Hello students, welcome again. आज की अपनी इस क्लास में हम Digital Electronics के अपने डिस्कशन को कंटिन्यू करेंगे। हम जो यूनिट डिस्कस कर रहे हैं वो है number system, और इसमें हमने base conversion को टॉपिक को डिस्कस करना शुरू किया था। और प्रीवियस वीडियो में हमने डेसिमल टू बेस आर और बेस आर से डेसिमल कन्वर्जन सीखा था। तो आज के इस वीडियो का टॉपिक रहेगा direct conversion for decimal to binary. Generally हमने ये पढ़ा है कि जब हम किसी डेसिमल नंबर को बेस आर में कन्वर्ट करते हैं तो हम उस बेस से उस नंबर को कंटिन्यूसली डिवाइड करते हैं तब तक कि डिविडेंड ज़ीरो ना आ जाए, और फिर हम उस आ, जो हमारी रिमाइंडर की लिस्ट थी उसको हम कन्वर्टेड बेस आर नंबर में रिप्रेजेंट करते हैं। तो हम एक एग्जांपल लेके चलते हैं ताकि एक क्विक आपका रिवाइज, आप रिवाइज कर लें कि किस तरीके से हम डेसिमल नंबर को किसी गिवन नंबर में कन्वर्ट करते हैं। फॉर एग्जाम्पल हमें गिवन नंबर है ट्वेंटी थ्री इन बेस टेन और उसे हमें बेस थ्री में कन्वर्ट करना है। तो क्या प्रोसीजर था, आप ट्वेंटी थ्री को कंटिन्यूसली थ्री से डिवाइड करेंगे और डिविडेंड आप यहाँ मेंशन करेंगे और यहाँ पे आप रिमाइंडर लिखते जाएंगे। अगर आप ट्वेंटी थ्री को डिवाइड करते हैं थ्री से तो डिविडेंड आपका हो जाएगा सेवन, थ्री सेवन जा ट्वेंटी वन, रिमाइंडर बच जाएगा आपका टू। फिर आप सेवन को डिवाइड करेंगे, इस डिविडेंड को फिर डिवाइड करेंगे तो आपने डिवाइड किया, सेवन को डिवाइड करने पे थ्री टू ज़ा सिक्स और रिमाइंडर आपका यहाँ आ जाएगा। यहाँ आप रिमाइंडर लिखते जाइए और बीच में आप डिविडेंड लिखते जाइए। अब आप फिर टू को थ्री से जब डिवाइड करेंगे तो डिविडेंड आपका ज़ीरो आएगा और रिमाइंडर आपका आ जाएगा टू। तो अगर आप इस तरह से कंटिन्यूस, इसे लॉन्ग डिवीजन मेथड बोलते हैं, ये long division method decimal number को बेस आर में कन्वर्ट करने के लिए काम में लेते हैं। और हमने जैसे कि अपने प्रीवियस वीडियो में डिस्कस किया था, बॉटम टू टॉप आप इस नंबर को लिखना शुरू करेंगे। This is two one two base three. आप रुकिए और इसे किसी भी जगह पे क्रॉस चेक कीजिए कि क्या हमने आंसर ठीक लिखा है। This is two plus three five plus two three raised up three raise to power two into two, that is nine into two eighteen, eighteen plus three plus two, this is twenty three. तो आपने इसे ठीक कन्वर्ट किया है। तो इस तरीके से आप लॉन्ग डिवीजन मेथड से जनरली अपने गिवन डेसिमल नंबर को बेस आर में, आर आपका बेस थ्री हो सकता है, बेस फाइव, बेस सेवन, ठीक है। आपका ये जो बेस है वो जब ये बेस आपका टू रहेगा, आप बेस टू नंबर में अगर किसी डेसिमल नंबर को रिप्रेजेंट करते हैं तो आपकी जो अलाउड डिजिट्स है वो क्या रह जाती है। अगर हम बेस टू की बात करते हैं तो जो डिजिट्स अलाउड है वो केवल ज़ीरो और वन होगी। हमने कहा था ना कि आर बेस आर में केवल आर आर माइनस वन तक डिजिट्स अलाउड है। तो बेस टू में allowed bits are zero and one only, और इनको हम बिट बोलते हैं। इन दो डिजिट्स को हम बिट से रिप्रेजेंट करते हैं और इस नंबर को हम जनरल लैंग्वेज में बाइनरी नंबर बोल देंगे, ठीक है। तो यहाँ पे आपका बेस टू, अब इसी तरीके से हम ये मानते हैं कि अगर हमें ये कहा जाए कि इस डेसिमल नंबर को बेस टू में या बाइनरी इक्विवेलेंट लिखिए उसका, तो आप क्या करेंगे, अब आपको टू से उसे लॉन्ग डिवीजन मेथड से उसे कंटिन्यूसली डिवाइड करते जाना है और अपने उसी प्रोसीजर को फॉलो अप करते हुए इक्विवेलेंट बाइनरी नंबर लिखना है। तो मैं ट्वेंटी थ्री को डिवाइड करना शुरू करूँ, ट्वेंटी थ्री को आपने टू से डिवाइड किया, डिविडेंड आपका आ जाएगा इलेवन, रिमाइंडर आपका रह जाएगा वन। फिर टू को आपने डिवाइड किया, डिविडेंड आपका फाइव, फाइव और आपका रिमाइंडर वन। फिर टू से आपने डिवाइड किया, टू टू ज़ा फोर, रिमाइंडर वन। फिर आपने टू को डिवाइड किया, this will be one and remainder zero. फिर आपने टू को डिवाइड किया, that will be zero and one. ठीक है, यहाँ पे स्टूडेंट्स कई बार कंफ्यूज होते हैं कि हमें कब तक डिवाइड करना है, फिर इस लिस्ट को या इस लास्ट बिट को इंक्लूड करते हुए वो अपना आ, जो सीक्वेंस है उसको राइट डाउन करते हैं। तो आप एक सिंपल जनरलाइज रूल बना लीजिए कि जब तक आपका डिविडेंड ज़ीरो ना आ जाए तब तक आप उसे डिवाइड करते जाइए और फिर ये जो रिमाइंडर की लिस्ट बनी है उसे इक्विवेलेंट बेस आर में रिप्रेजेंट कर दीजिए। और कैसे करेंगे, बॉटम टू टॉप। तो ये क्या हो गया, one zero one one one, ठीक है, बेस टू। आप इसे चेक भी कर सकते हैं, one plus two three plus four seven plus sixteen, this is twenty three. ठीक है, तो आप जनरली जब भी किसी डेसिमल नंबर को बाइनरी नंबर में कन्वर्ट करते हैं तो आप मेंशन करते हैं लॉन्ग डिवीजन मेथड। ठीक, अब अगर आपको जो नंबर दिया गया है वो नंबर अगर आपका एक लार्जर डेसिमल नंबर है जिसमें आपको लॉन्ग डिवीजन मेथड में एक लंबा सा आ, और लेंदी सा प्रोसीजर फॉलो अप करना पड़े और आपका जो टाइम कंज्यूम्ड है वो ज़्यादा हो जाए, तो हम यहाँ पे एक ट्रिक डिस्कस करते हैं कि किस तरीके से आप गिवन लार्ज मैग्नीट्यूड के डेसिमल नंबर को बाइनरी नंबर में आप कैसे डायरेक्ट कन्वर्ट करेंगे। ठीक है, आज का हमारा क्लास का था कि हम डायरेक्ट कन्वर्जन जो है उसे डिस्कस कर रहे हैं। तो ऑब्जेक्ट हमें क्या दिया गया है, आ, अब आपको जो ऑब्जेक्ट दिया गया है वो है six zero seven. Six zero seven को आप equivalent base two binary equivalent में रिप्रेजेंट करिए। तो देखिए, आप सबसे पहले बात ये कि अगर हम किसी भी बाइनरी नंबर की बात करते हैं तो बाइनरी नंबर में एलएसबी से एमएसबी की तरफ जब हम बढ़ते हैं तो वेट क्या रहता है आपका। अगर ये डिजिट है, यहाँ पे हम डिजिट्स की बात करते हैं और बेस किसी भी नंबर का वेटेज रहेगा two raise to power zero, two raise to power one, two raise to power two, two raise to power three, two raise to power four, two raise to power five, six, seven, eight, nine और टेन। मेरी आपको एक एडवाइस है कि आप बार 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 जब इसे लिख के प्रैक्टिस करेंगे तो एटलीस्ट वन ज़ीरो टू फोर तक का आपको बिट सीक्वेंस जो है वो बहुत ही आसानी से याद होना चाहिए, तब आप बड़े नंबर का डायरेक्ट बाइनरी कन्वर्जन कर सकते हैं। ठीक है, ये हमेशा बिट्स का वेट रहता है। अब अगर आपको ऐसा कहा जाए कि एक गिवन नंबर जो है वो आपका, मान लीजिए आपको ऐसे कहा गया है कि वन ज़ीरो वन वन ज़ीरो था, ठीक है, इस ये एक बार आपको बिट नंबर दिया हुआ था, बाइनरी नंबर दिया हुआ था, आपसे कहा गया था कि इसका डेसिमल इक्विवेलेंट निकालिए, तो आप क्या करेंगे, इन सबके कॉरस्पॉन्डिंग जो इनका वेट है उसको आप मार्क करते रहेंगे। कहाँ पे है, एक तो ये वाला डिजिट वन है, एक ये वाला डिजिट वन है और एक ये वाला डिजिट वन है। तो आप इसको लिख सकते हैं this is zero plus two plus four plus zero plus sixteen. तो ये क्या हो गया, ये नंबर आपका आ गया ट्वेंटी टू। तो इस तरीके से आप गिवन बाइनरी नंबर को डेसिमल इक्विवेलेंट में कैलकुलेट कर लेते हैं, उसको अपने हर इक्विवेलेंट वेट से मल्टीप्लाई करके। तो अब हम डिस्कस कर रहे हैं कि किस तरीके से डेसिमल नंबर को डायरेक्ट बाइनरी नंबर में ले आए लॉन्ग डिवीज़न को अवॉइड करते हुए, ठीक है, क्योंकि ये सिक्स जीरो सेवन का लॉन्ग डिवीज़न मेथड एक काफ़ी लेंदी और टाइम कंज्यूमिंग कन्वर्जन हो जाएगा। तो आप क्या करें, ये जो अभी आपने वेट लिखे हैं टू रेस टू पावर से लेके two raise to power ten, two raise to power ten is one zero two four. तो यहाँ तक का आप थोड़ा सा जिस तरह से आपने टेबल याद की होगी, मल्टीपल टाइम प्रैक्टिस, जब आप Digital Electronics को सॉल्व कर रहे हैं तो इनिशियली आप सब स्टेप्स को लिखिए, वो आपको मेमोराइज करके और शॉर्ट ट्रिक्स से प्रॉब्लम सॉल्विंग टेक्निक्स में मदद करेगा। तो यहाँ पे मैं इन वेट्स को टू की टेबल की फॉर्म में लिखूंगी। अब वेट रह जाएगा one, two raise to power one is two raise to power zero is one, और इस मैं लिख रही हूँ बाइनरी नंबर्स, बाइनरी नंबर में बिट्स का वेट, मैं इसको टेबुलर फॉर्म में लिख रही हूँ। ये हो गया वन, ठीक है, इसका वेट। ये स्पेस मैनेज करने के लिए यहाँ तक ये मैसअप हो रहा है तो मैं यहाँ से शुरू कर रही हूँ, थोड़ा सा इस, इस डायरेक्शन से। ये हो जाता है one two four eight sixteen thirty two sixty four one twenty eight और two fifty six five one two and one zero two four. तो हमने ये याद कर लिया है two raise to power ten तक का वेट, ठीक है। इस रेशो में आपका एल एस बी से एम एस बी की तरफ वेट बढ़ता जाता है किसी भी आ, बाइनरी नंबर के लिए। अब आपको कन्वर्ट करना है 607, तो 607 को या किसी भी नंबर को अगर आपको डायरेक्ट बाइनरी में कैलकुलेट करना है तो आप पहले तो इस लिस्ट में वो नंबर फाइंड आउट कीजिए जो इसके बराबर या इससे स्मॉलर हो, ठीक। तो आपको वो नंबर आपने कौन सा फाइंड आउट करेंगे, six one zero two four तो बड़ा हो गया, तो 607 के लिए एमएसबी कौन सी सेट होगी, 512 वाली, ठीक। तो 512 आपकी जो बिट है वो 1 हो जाएगी, उसके नीचे आपने लिख दिया 1, ठीक है। फिर 512 प्लस इसमें कितना एडअप करें कि ये 607 हो, 256 अगर ऐड करेंगे तो ये ज़्यादा हो जाएगा, 120 भी ऐड करेंगे तो ये 607 से ज़्यादा हो जाएगा। इनको आप ज़ीरो करते जाइए। हमें ऐसा इन बिट्स में से वो सारी बिट्स सेलेक्ट करनी है जिनका सम 607 हो, ठीक है। यही करते हैं आप, जैसे कि आपको अभी बोला था ना हमने 1011 ये बिट्स थी, इनका अगर डेसिमल इक्विवेलेंट निकाला तो क्या किया था, इन सब का वेट, इन सब का वेट क्या है, 2 की टेबल, 1 से लेके 2 की टेबल, ठीक, ऐड करते गए थे आप, 1 प्लस 2 प्लस 0 प्लस 8, तो ये क्या आ गया था आपका 11। ऐसे ही किया था। बाइनरी नंबर को अगर इक्विवेलेंट में निकालते हैं तो इस हर 1 का वेट एडअप होता जाता है। तो रिवर्स करें, हम देखें कि कौन कौन सी बिट्स 1 थी और उनका वेट का सम 607 हो जाए। I am explaining in very detail और बहुत धीरे धीरे, please concentrate over this trick. आप इसको बहुत आसानी से थोड़े सिमिलर प्रॉब्लम्स को सॉल्व करने के बाद आप इसे समझ पाएंगे। 512, 512 में अगर हम 64 ऐड करके देखें, 512 प्लस 64 कितना हो गया, दिस इज 6 7 5 76। तो ये हमें बिट 1 करनी ही होगी, ठीक ठीक। अब आपके पास नंबर आ गया, इन दोनों का ऐड आ गया आपका 576, आपको पहुंचना है 607 तक। तो हम नेक्स्ट बिट को देखें कि नेक्स्ट बिट को ऐड करने से क्या आएगा। नेक्स्ट बिट को हमने ऐड किया 3 2, 3 2 अगर ऐड करते हैं तो हमारा सबमिशन क्या हो जाता है, 6 0 8 0 और 6, तो 608 हो गया। आपको चाहिए था 607, यानी कि 576 में 32 ऐड करने से नहीं, 31 ऐड करने से आपको ये 31 ऐड करने, इस नंबर में 31 ऐड करने पे आपको 607 मिलेगा, ठीक है। अब यहाँ पे इसी जगह पे एक और ट्रिक आप लोगों के पास आ जाती है कि ये जो हमने आ, लिस्ट लिखी है आपकी एक आ, सीरीज जो लिखी है टू रेज टू पावर की, उसमें किसी भी नंबर से पीछे के सारे जो नंबर हैं उन सब का सम एक कम होता है। फॉर एग्जाम्पल ये अगर इस बिट का वेट अगर 32 है तो इससे पीछे की सारी बिट्स को वन करने पे सम 31 आएगा। ठीक है, ये तो आप समझते हैं ना कि अगर हम एन बिट्स को वन करते हैं तो जो सम बनता है वो बनता है two raise to power n minus one. तीन बिट्स को अगर आप वन करेंगे तो क्या बनेगा सम? सेवन। और इन तीन को ज़ीरो रखते हुए अगर आगे वाली बिट को आप वन करते हैं तो इसका वेट है एट। तो किसी भी बिट का जो वेट है उससे पीछे वाली सभी बिट्स का वेट उससे एक कम है। तो अगर हमें थर्टी वन ऐड करना है और थर्टी टू ऐड करने पे, तो आप थर्टी टू तो ऐड नहीं होगा क्योंकि थर्टी टू ऐड करने पे आपका सम आपके रिक्वायर्ड नंबर से ज़्यादा हो रहा है। You have to add thirty one. Thirty one add thirty one sum किसका है? थर्टी वन सम है। इन सब नंबर्स का सम थर्टी वन होगा। Sixteen plus eight, twenty four, twenty eight, thirty और थर्टी वन। ठीक है, तो थर्टी टू नहीं आपका वन हो सकता क्योंकि थर्टी टू अगर ऐड होगा तो number larger than your number हो जाएगा, लार्जर देन डेसिमल नंबर हो जाएगा, वो तो नहीं हम करेंगे। तो इसको तो ज़ीरो कर दीजिए, लेकिन बाकी सभी बिट्स को आप वन कर दीजिए। ठीक है, तो ये जो आपका नंबर आया ये आपका आ गया है सिक्स ज़ीरो सेवन का binary equivalent with direct conversion method. अगर यहाँ पे आपका सिक्स ज़ीरो सेवन की जगह कोई और नंबर होता तो फिर आप एडअप इनको करते रहते। फॉर एग्जांपल अगर आपसे कहा जाए कि आप वन ज़ीरो फाइव सिक्स को कन्वर्ट कीजिए, नेक्स्ट एग्जांपल हम डिस्कस कर रहे हैं, फाइव ज़ीरो वन सिक्स को कन्वर्ट कीजिए बेस टू में। Long division method will will be a lengthy one, तो हम इस टेबल की मदद से इसको सॉल्व करेंगे। Now I am discussing the second example. Okay, I hope ये आपको समझ में आ गया है। तो अब हम वापस अपनी इस जो हमने सीरीज़ लिखी थी उस सीरीज़ में इस गिवन नंबर का नियर मोस्ट नंबर ढूंढना शुरू करेंगे। ठीक है, नियर मोस्ट नंबर हम ढूंढना शुरू करेंगे इस लिस्ट में। तो आप देखेंगे कि one zero five six, one zero five six के नियर मोस्ट कौन सा है आपका? One zero two four, one zero two four. ठीक, अब वन ज़ीरो टू फोर ये बिट हो गई आपकी एक वन, उसमें क्या नंबर जोड़ें कि फिफ्टी सिक्स आ जाए, ऑलमोस्ट यहाँ तक नहीं जाएगा, फाइव वन टू भी नहीं, टू फिफ्टी सिक्स भी नहीं, वन ट्वेंटी एट भी नहीं, सिक्सटी फोर भी नहीं, थर्टी टू को ऐड करके देखते हैं। थर्टी टू को अगर ऐड करते हैं तो ये हो गया आपका एग्जैक्टली आपका हो गया वन ज़ीरो फाइव सिक्स, ठीक। तो ये जो दो बिट्स हैं ये आपकी वन होंगी, इन दोनों का सम वन ज़ीरो फाइव सिक्स होगा, बाकी सारी बिट्स जो है वो आपकी ज़ीरो हो जाएंगी। तो आप इन सब के नीचे जिस भी नंबर को आपने टोटल सम को कैलकुलेट करने के लिए लिया है उनके नीचे वन लिखते जाइए, बाकी के नीचे zero. One zero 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 one zero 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 zero. तो देखिए ये आपका जो टेन बिट लॉन्ग आपका नंबर था वो आपने फ्यू सेकेंड्स में सॉल्व कर दिया है डायरेक्ट कन्वर्जन मेथड से। तो I hope it's now clear to you. मैं आपको कुछ असाइनमेंट प्रॉब्लम में इसी तरीके की प्रॉब्लम्स दूंगी जिसमें गिवन डेसिमल नंबर को आपको बाइनरी इक्विवेलेंट में कन्वर्ट करना है। Please be honest to yourself और आप उनको डायरेक्ट कन्वर्जन से ही करें। आ, आ, जो भी आपका इस मेथड की प्रैक्टिस करने के लिए। और ये जितना आपको याद होगा उतना ही फास्ट कैलकुलेशन आप कर पाएंगे और आपका जो टाइम है प्रॉब्लम को अटेम्प्ट करने का वो भी कम होता जाएगा। Keep learning, keep watching, thank you.